इसे बनाने के लिए आप स्क्रैप फैब्रिक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, घर में पड़े हुए बचे हुए फैब्रिक का इस्तेमाल कर सकते हैं। टॉप बनाने के लिए आपको लेस देन हाफ मीटर की ज़रूरत होगी। इसे एक बार फोल्ड करने के बाद दोबारा मैंने फोल्ड कर लिया है। इसके ऊपर कोई भी आपके बच्चों के साइज़ की टी शर्ट होगी उसे प्लेस कर लें। ध्यान दीजिए हमें ऊपर की तरफ 2-3 इंच कम रखते प्लेस करना होगा क्योंकि ऊपर की तरफ हम डोरी लगाएंगे। यहाँ पर मैं साइड फिटिंग कर लूंगी इस तरीके से। जितनी लंबाई आपको चाहिए आप उतनी रख लीजिए एंड जिस हिसाब से आपकी टी शर्ट होगी, अगर स्ट्रेचेबल होगी एंड वो ज़्यादा फिट होगी तो आप उस हिसाब से 2 इंच एक्स्ट्रा रख लीजिए मार्जिन। अब लंबाई यहाँ पर मेरे टॉप की है 9 इंचेस, तो मैं 9 इंचेस पे एक पॉइंट ड्रॉ करके स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लूँगी because इसके नीचे तो हम रफल अटैच करेंगे। जहाँ पर हमारा कपड़ा फोल्डेड है वहाँ पर हम 2.5 इंच पे एक पॉइंट बना लेंगे। Then दूसरी तरफ भी सेम हमें 2.5 इंच पे एक पॉइंट बना लेना होगा, इस तरीके से आप देख सकते हैं। अब फोल्डेड भाग से यहाँ पर मैं 3 इंच पे एक पॉइंट ड्रॉ कर लूंगी। ऐसे ही जैसे जैसे वीडियो में बताया गया सेम ऐसे ही आप करते जाइए एंड इन सारे पॉइंट्स को आप मिला लें। आप ये किसी भी साइज का बना सकते हैं, आप बना रहे हैं ऐसे ही मार्किंग कटिंग कर लीजिए उन्हीं की टी शर्ट या कोई भी टॉप प्लेस करते हुए, तो मेजरमेंट प्रॉपर आएगा।
आप ये जिस भी साइज के बेबी के लिए
अब इन सारी मार्किंग को हम कट कर लेंगे। मार्किंग कट करने के बाद जब आप इसे खोलेंगे आपको दो फैब्रिक नजर आएगा, एक फ्रंट का एक बैक का। फ्रंट का गला तो इसी तरीके से रहेगा बट बैक का गला हम चेंज करेंगे, इसीलिए एक कपड़े को हम साइड में रख लेंगे एंड दूसरा जो बैक का कपड़ा है उसे हम इस तरीके से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे ऊपर गले की ओर आर्म होल के नीचे से एंड इसे कट कर लेंगे। ये एरिया हमारा एक्स्ट्रा है इसलिए इस एरिया को हमें कट कर लेना होगा। जैसे मैंने स्ट्रेट मार्किंग किया है ऐसे ही स्ट्रेट मार्किंग करते हुए हम इसे कट कर लेंगे। कट करने के बाद ये मेरा फैब्रिक रेयॉन का था, काफी थिक था, इनर की जरूरत नहीं थी, इसलिए जो आगे का फैब्रिक है उसे इसके ऊपर रख लेंगे। दोनों उल्टे तरफ ऊपर और नीचे की तरफ होना चाहिए एंड साइड सी लेंगे। साइड सीने के बाद ऊपर का स्ट्रैप बनाना होगा एंड नीचे का रफल बनाना होगा। तो जो भी बचा हुआ कपड़ा है उसका मैं नीचे का रफल बना लूंगी। सो यहाँ पर आप देख लेंगे बचे हुए कपड़े से मैंने छोटे छोटे पट्टियां कट कर ली है। पट्टी की लंबाई मैंने रखी है 3 इंच की एंड चौड़ाई जितना आपका टोटल घेरा आएगा उससे डबल होना चाहिए। तो यहाँ पर आप देख लें मेरे पास थोड़ा बचा हुआ कपड़ा था क्योंकि मैंने घर में बचे हुए कपड़े से बनाया था, इसीलिए मैं इन सारे कपड़ों को जोड़ लूंगी कट करते हुए। इन सारे कपड़ों को जोड़ने के बाद एक लंबी सी पट्टी तैयार हो जाएगी। फिर उस पट्टी पे हमें छोटे छोटे प्लीट्स देते हुए सिलाई दे देनी होगी। यहाँ पर आप देखिए 1-1 इंच की दूरी पे हम छोटे छोटे प्लीट्स दे देंगे ऑल ओवर हमारी पट्टी पे एंड नीचे के किनारे भी हमें मोड़ लेना होगा। इस तरीके से प्लीट्स देने के बाद हम हमारे टॉप के साथ इसे अटैच कर लेंगे। यहाँ पर टॉप का मैंने साइड्स भी सी लिया है। अब बस नीचे का प्लीट्स जो है वो इसके ऊपर लगा लेना होगा।
यहाँ पर प्लीट्स लगाने के लिए जो उल्टा तरफ है वो ऊपर की ओर रखेंगे एंड जैसे वीडियो में बताया गया है सेम इसी तरीके से प्लेस करते हुए हम जब लगाएंगे इस पट्टी को तो नीचे की तरफ जब फ्लो करेंगे तो रॉ एजेस से ऊपर की तरफ होगा। देखिए आप देख लें, इस तरीके से रखना होगा हमें हमारे प्लीट्स को एंड then सिलाई दे देना होगा। ये उल्टा साइड है जो ऊपर की ओर है, गोलाई में पूरा हमें सिलाई दे देना होगा। फिर जब नीचे की ओर करेंगे तो रॉ एजेस अंदर की ओर रहेंगे। ऐसे ही हमने नीचे का फ्लो अटैच कर लिया है। अब बस हमें ऊपर का स्ट्रैप्स अटैच करना होगा। ऊपर का स्ट्रैप अटैच करने के लिए जो बचे हुए कपड़ा है उसका इस्तेमाल करेंगे। उसकी चौड़ाई हम ले लेंगे 3 इंच की। दोनों साइड से फोल्ड कर लेना होगा ताकि इसकी किनारियां मुड़ जाए। इस तरीके से फोल्ड करते हुए सिलाई आपको दे देना होगा। सिलाई देने के बाद बस हमारे टॉप के साथ इसे हम अटैच कर लेंगे। जितना लंबा जितना छोटा चाहिए आप अपने बेबी के साइज के हिसाब से कर सकते हैं, इसमें कोई मेजरमेंट नहीं है। यहाँ पर मैंने पट्टी को दोनों तरफ से मोड़ लिया है, बस इसे हम हमारे टॉप के साथ अटैच कर लेंगे। इसी तरीके से हमारा ये ऊपर का टॉप तो प्रिपेयर हो चुका है, बस नीचे का फ्लोर हम प्रिपेयर करेंगे। तो मैंने ऊपर का टॉप क्रिएट किया था बेसिक से कलर में, तो नीचे मैं कोई भी प्रिंटेड फैब्रिक का इस्तेमाल कर सकती हूँ इसे लगाने के लिए, इसके नीचे का कोऑर्डिनेट सेट बनाने के लिए। तो मेरे पास काफ़ी सारे ऑप्शंस थे। आप भी लाइक येलो कलर है तो उसके साथ बेबी पिंक या कोई भी कलर के आप नीचे का जो बॉटम है उसे बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर ब्रोकेड मटेरियल का इस्तेमाल किया है क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा प्यारा लग रहा था। अगर आप घर में कैजुअली पहनने के लिए इसे बना रहे हैं तो आप रेयॉन मटेरियल या कॉटन मटेरियल के नीचे के पैंट्स बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल रहेंगे आपके बेबी के लिए। इसी तरीके से आप कलर्स के साथ मिक्स मैच कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे मैंने इस तरीके का ब्रोकेड मटेरियल है वो लिया है। इसके साथ कॉम्बिनेशन क्रिएट करने के लिए मैंने ग्रीन कलर का ब्रोकेड मटेरियल लिया है। मेरे पास और भी फैब्रिक्स थे जो बचे हुए थे जो इसके साथ मैं को कोऑर्डिनेट कर सकती थी। यहाँ पर मैं आपको कुछ सैम्पल्स बता दूंगी, जैसे कि ये ग्रीन कलर का जो फैब्रिक है जिसपे ब्लैक कलर का प्रिंट है, ये भी बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा था इसके पैंट के लिए। ऐसे ही ये ब्लू कलर का फैब्रिक जिसके ऊपर काफ़ी सारे फ्लावर एम्ब्रॉयडरी थे, ये भी बहुत ही प्यारा लगा था। सो ऐसे ही आप डिफरेंट डिफरेंट जो भी आपके पास स्क्रैप फैब्रिक होगा उसका मिसमैच करते हुए आप नीचे का फ्लो बना सकते हैं। मैं यहाँ पर ये ब्रोकेड मटेरियल का इस्तेमाल कर लूंगी। इस कपड़े को एक बार ही आपने फोल्ड कर लेना होगा एंड एक बार फोल्ड करने के बाद दोबारा आपको इसे फोल्ड कर लेना होगा। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो मैंने सिर्फ उतना ही फैब्रिक फोल्ड किया जितना नेसेसरी है, मैंने पूरा फैब्रिक फोल्ड नहीं किया है। ऐसे ही आप भी उतना ही फैब्रिक फोल्ड कर लीजिए जितना नेसेसरी होगा। एक बार फोल्ड करने के बाद दोबारा आपको फोल्ड कर लेना होगा, जैसे मैंने दो बारी इसे फोल्ड कर लिया है। कोई भी पैंट ले ले आपकी बेबी की एंड इसके ऊपर प्लेस कर ले। अगर फोल्डेड साइड फोल्ड करने के बाद 1 इंच का या 2 इंच का गैप है तो रहने दीजिए। यहाँ पर गैप बहुत कम था इसलिए मैं अगेन थोड़ा और फैब्रिक लेते हुए फोल्ड कर लूंगी। इसी तरीके से आपका कपड़ा काफी ज्यादा सेव होगा। तो यहाँ पर मैंने फोल्ड कर लिया है। फोल्ड करने के बाद बेल्ट एरिया से 3 इंच का गैप आपने छोड़ लेना होगा ऊपर की ओर, क्योंकि उसे मोड़ना होगा, इलास्टिक लगाना होगा तो 3 इंच जाएगा।
अब वहां से मेजर कर लेंगे लेंथ आपको टॉप पैंट्स की कितनी चाहिए। मुझे 16 इंच, मैंने 1 इंच एक्स्ट्रा ले लिया है, 17 इंच पे मार्क कर लिया है। जहां पर क्रॉस एरिया है वहां से हमें स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेना होगा। सो यहाँ पर क्रॉस एरिया से मैंने स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लिया है। अब उसके नीचे से हमें जितना वाइड आपको लेग्स चाहिए अपने पैंट्स के उतना वाइड आप रखें, इन्हें मिला ले। अब इन सारी मार्किंग को आपने कट कर लेना होगा। तो यहाँ पर मैंने इन सारी मार्किंग को कट कर लिया है। अगर आपको इसे समझने में ज़रा भी डिफिकल्टी हो आप मुझे कमेंट डाउन करके ज़रूर पूछ सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे मैंने कटिंग कर ली है। कटिंग करने के बाद जब आप खोलेंगे आपको ऐसे शेप में दो फैब्रिक नजर आएंगे। बस इन्हें एक के ऊपर एक आपने रख लेना होगा एंड बेल्ट एरिया से क्रॉस एरिया तक सिलाई दे देना होगा दोनों तरफ। दोनों तरफ जब हम सिलाई दे देंगे यहाँ पर तो बीच से कपड़े को ग्रैब कर लेना होगा एंड then मोड़ लेंगे इस तरीके से। आप देखिए बीच से कपड़े को जब आप ग्रैब करके इस तरीके से स्प्रेड करेंगे तो इनर थाई क्रॉस एरिया भी आप सिलाई दे दें। सो यहाँ पर हम इनर थाई क्रॉस एरिया भी सिलाई दे देंगे, नीचे की किनारी को भी डबल फोल्ड करते हुए सिलाई दे देंगे एंड ऊपर जो बेल्ट एरिया है हमारा वहां पर भी हमें सिलाई देना होगा। तो सबसे पहले आधा इंच आप फोल्ड कर ले, then 1 inch fold करते हुए इस तरीके से ऑल ओवर आप सिलाई दे दें यहाँ पर एंड थोड़ा सा गैप छोड़े, उस गैप के थ्रू हम कोई भी इलास्टिक पास कर सकते हैं। यहाँ पर हमने सारी सिलाई कर ली है। सारी सिलाई कर लेने के बाद यहाँ पर हमने थोड़ा सा गैप छोड़ा था, इस गैप के थ्रू हम इलास्टिक पास कर लेंगे। इलास्टिक की चौड़ाई जितना भी आपकी बेबी की कमर का साइज है उससे 2 इंच 3 इंच कम होना चाहिए। तो मैंने यहाँ पर इलास्टिक ले लिया है। अब बस इसके थ्रू हम पास कर लेंगे। मैंने सेफ्टी पिन की हेल्प से इलास्टिक को पास किया है because वो काफी आसानी होगी पास करने के लिए। इसीलिए आप कोई भी इंस्ट्रूमेंट ले सकते हैं। इलास्टिक को इसके थ्रू पास करने के बाद दोनों एंड्स को सिलाई दे देंगे एंड जो खुला हुआ भाग है उस पर भी सिलाई दे देंगे। इस तरीके से हमने बेल्ट भी लगा लिया है एंड ये पैंट्स तैयार हो चुकी है। बहुत ही easy and quickly, like within 10 minutes आप cutting stitching सब कर सकते हैं इस पैंट की। एंड इसे मैं इस टॉप के साथ कोऑर्डिनेट करूंगी जो बहुत ही प्यारा लग रहा था। ऐसे ही आप ही डिफरेंट कलर्स के साथ प्ले कर सकते हैं एंड काफी प्यारा लगेगा। सो यहाँ पर इस टॉप को जरा सा इन्हांस करने के लिए मैंने बटन का इस्तेमाल किया है। मैं नॉर्मल से बटन्स इसके बॉडी के ऊपर लगा लूंगी। थोड़ा सा इन्हांस करने के लिए अगर आपके पास पैचेस है तो आप पैचेस लगा लें ऑल ओवर, या सिंपल भी आप रहने दे सकते हैं, कोई बात नहीं। एंड यहाँ पर हमारा ये ड्रेस तैयार हो चुका है बहुत ही क्विकली एंड इजी तरीके से। अगर आपको ये ट्यूटोरियल पसंद आए, हेल्पफुल लगे, then please इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कीजिए एंड वीडियो को लाइक करना ना भूलें।
इस तरह के ड्रेसेस को या कोई भी ड्रेसेस मैं DIY करती हूँ, आप खुद भी क्रिएट करके गिफ्ट कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स को या अपने नीस को, बहुत ही प्यारा लगेगा। ये काफ़ी अच्छी आइडिया है गिफ्ट करने की, आप खुद क्रिएट करके घर पे ही। ये रहा मेरा आज का ट्यूटोरियल। I really hope आपको पसंद आया हो। अब मैं यहाँ पर शाउट आउट देना चाहूँगी मेरे कुछ सब्सक्राइबर्स को जो मेरी videos देखते हैं एंड उन्हें काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं। यहाँ पर मैं पहला शाउट आउट देना चाहूँगी जानवी पटेल, मेघाला मेघाला 2.0। एंड यहाँ पर मैं थर्ड शाउट आउट देना चाहूँगी आरू खू को। Thank you so much for watching my channel and मेरी videos के नीचे कमेंट करने के लिए। अगर आपको भी मेरे चैनल के नेक्स्ट वीडियो में फीचर होना है then मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कीजिए, बाजू का बेल आइकन प्रेस करना ना भूले सो that मैं कोई भी videos अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। Till then thank you so much for watching guys, bye bye till the next time.